Hello friends, welcome to AD Star classes. आज हम बात करने जा रहे हैं भारत के सभी प्रधानमंत्रियों के बारे में। यानी मैं आपको इस वीडियो में भारत के सभी प्रधानमंत्रियों से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट और संविधान में उनका किस आर्टिकल में वर्णन किया गया है इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल से बताऊंगा। साथ ही उनसे जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं और एग्जाम की पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उनके बारे में मैं आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल से बताऊंगा। तो आप हमारे इस वीडियो को पूरा और लास्ट तक देखिए। दोस्तों, अगर आपको हमारे इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पर क्लिक करके हमारी, आ, हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और वहां से आपको सारे वीडियोस की पीडीएफ एक साथ एक ही प्लेटफॉर्म पर available मिलेगी। अगर आपको हमारा सेशन पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही हमारे चैनल AD Star Classes को सब्सक्राइब भी कीजिए। अगर आपके पास जितने भी एजुकेशनल ग्रुप हैं आप उस ग्रुप में हमारे वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं अपने सेशन की तरफ और सबसे पहले बात करते हैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन के बारे में, यानी परिचय के बारे में। परिचय में सबसे पहले आर्टिकल 74 यानी अनुच्छेद 74 के अनुसार राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होती है, ऐसा आर्टिकल 74 में वर्णित किया गया है, जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होता है। आर्टिकल 75 में ये वर्णन है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। आपको याद रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है, कहीं आप इस कंफ्यूजन में रहें कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति जनता के द्वारा प्रत्यक्ष चुनाव के द्वारा होती है, ऐसा नहीं है। संविधान में ये वर्णित है आर्टिकल 75 में कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। आपको याद रखना है। अगर आपके सामने कभी ऐसा क्वेश्चन आता है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है, तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। आइए आगे बात करते हैं। अन्य मत, अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी राष्ट्रपति, लेकिन अपने मत से नहीं, वो प्रधानमंत्री की सलाह पर करेगा। आपको याद रखना है, जितने भी अन्य कैबिनेट के मिनिस्टर होते हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, लेकिन वो प्रधानमंत्री की सलाह पर करता है। आगे बात करते हैं, अब बात करेंगे मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की संख्या कितनी होती है। मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की कुल संख्या प्रधानमंत्री को शामिल करके, ना कि छोड़ के, प्रधानमंत्री को शामिल करके लोकसभा के कुल सदस्यों की कुल संख्या के 15% से अधिक नहीं होगी। आपको याद रखना है, जिसमें हमारे प्रधानमंत्री भी इन्वॉल्व होंगे, आपको याद रखना है। आगे बात करते हैं आर्टिकल 75(2 यानी अनुच्छेद 75(2 में ये कहा गया है कि मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेंगे। आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आर्टिकल 75(3 में ये कहा गया है कि मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति, याद रखना है, लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी, ऐसा आर्टिकल 75 के 3 में कहा गया है। आर्टिकल 75 के 4 में ये कहा गया कि पद ग्रहण से पूर्व जो प्रधानमंत्री होते हैं उन सहित जितने भी प्रत्येक मंत्री होंगे उनको राष्ट्रपति के सम्मुख गोपनीयता और पद की शपथ लेनी होती है। यानी जितने भी मंत्री होते हैं और जो प्रधानमंत्री होते हैं उनकी शपथ का वर्णन आर्टिकल 75 फोर में है। ठीक है, आपको रखना है किसमें, अगर आपके सामने कभी कोई ऐसा क्वेश्चन आता है कि प्रधानमंत्री और मंत्रियों की जो शपथ ग्रहण है उनका शपथ ग्रहण संविधान के किस अनुच्छेद में है, तो आर्टिकल 75 फोर में ये निहित है, आपको आप यहाँ देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आर्टिकल 75 की 5 यानी अनुच्छेद पचहत्तर पाँच में ऐसा कहा गया, यदि व्यक्ति मंत्री बनते समय संसद सदस्य नहीं है तो उसे छः महीने के अंदर संसद सदस्य बनना अनिवार्य है। कितने? छः महीने के अंदर उसे सदस्यता ग्रहण कर लेनी है। अगर वो ऐसा नहीं करता है तो उसे अपना पद छोड़ना पड़ेगा, आपको याद रखना है। आगे बात करते हैं, प्रधानमंत्री एवं कैबिनेट मंत्री को मिलाकर मंत्री मंत्रिमंडल का निर्माण होता है। आपको याद रखना है, प्रधानमंत्री और कैबिनेट मंत्रियों को मिलाकर मंत्रिमंडल का निर्माण होता है। आप आइए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा बात करते हैं मंत्री कितने प्रकार के होते हैं। अगर आप Playlist में जाएंगे, आपको Playlist में पूरी कैबिनेट मिनिस्ट्री की वीडियोस available मिलेगी, वहां मैंने आपको पूरा डिटेल्स इनके बारे में बताया है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। थोड़ा मैं यहाँ आपको बताता हूँ, मंत्री तीन प्रकार के होते हैं, एक होते हैं कैबिनेट मिनिस्टर, एक होते हैं राज्य मंत्री और एक होते हैं उपमंत्री। आगे बात करते हैं, जो प्रधानमंत्री होता है वो लोकसभा का नेता होता है। कौन? लोकसभा का नेता होता है प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री नीति आयोग, कुछ आयोग हैं, कुछ काउंसिल हैं, जैसे नीति आयोग, राष्ट्रीय विकास काउंसिल, राष्ट्रीय एकता परिषद, राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद और अंतर्राज्यीय परिषद का अध्यक्ष होता है। कौन? ये प्रधानमंत्री होता है। अगर प्रधानमंत्री त्यागपत्र देता है और या किसी कारणवश उसकी मृत्यु हो जाती है तो अन्य मंत्री भी कोई कार्य नहीं कर सकते हैं, ऐसा संविधान में निहित है। इसका मतलब अर्थात अगर प्रधानमंत्री की मृत्यु अथवा उसकी त्यागपत्र से मंत्रिपरिषद स्वयं विघटित हो जाती है, इसको आपको रखना है, प्रधानमंत्री की मृत्यु अथवा त्यागपत्र से मंत्रिपरिषद स्वयं विघटित हो जाती है। अब आइए हम बात करते हैं अपने मेन पॉइंट पे, यानी जो हमारा आज का मेजर पॉइंट है। एक तरफ आपको नाम दिख रहा है, एक तरफ आपको कार्यकाल दिख रहा है, यानी एक तरफ मैंने आपको जितने भी प्रधानमंत्री अभी तक नियुक्त किए जा चुके हैं उनके बारे में, और दूसरी तरफ उनकी जितने भी कार्यकाल है यानी कि उनकी उनका जो टाइम पीरियड है उसके बारे में एक तरफ लिखा हुआ है। सबसे पहले बात करते हैं जवाहरलाल नेहरू की। उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के उन्नीस सौ चौंसठ तक ये भारत की भारत के प्रधानमंत्री रहे थे और साथ ही ये भारत के प्रथम प्रधानमंत्री भी रहे थे। मैं नीचे आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में बताऊंगा, उससे पहले सिर्फ हम यहाँ पे बात करेंगे जितने भी प्रधानमंत्री अभी तक अपॉइंट किए जा चुके हैं उनके बारे में, और साथ ही टाइम पीरियड में हम डेट नहीं केवल ईयर को टच करेंगे, ठीक है। आगे बात करते हैं लाल बहादुर शास्त्री। उन्नीस सौ चौंसठ से लेकर के उन्नीस सौ छियासठ के बीच में ये भारत के प्रधानमंत्री रहे थे। आगे बात करते हैं इंदिरा गांधी के बारे में। उन्नीस सौ छियासठ से लेकर के उन्नीस सौ सतहत्तर तक ये भारत की प्रधानमंत्री रही थी और ये भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री भी थी। मोरारजी देसाई ये उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर के उन्नीस सौ उन्यासी तक भारत के प्रधानमंत्री रहे थे। आइए आगे बात करते हैं।
चौधरी चरण सिंह उन्नीस से लेकर के 1980 तक ये भारत के प्रधानमंत्री रहे थे। और साथ ही इनके बारे में जो फैक्ट हैं, इनके बारे में ये फैक्ट है कि इन्होंने लोकसभा का, यानी लोकसभा में ये कभी उपस्थित नहीं होते, लोकसभा का इन्होंने कभी सामना नहीं किया था। फैक्ट मैं बताऊंगा नीचे आपको। इंदिरा गांधी, दोबारा से इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी। एक बार ये 1977 में हटी थी, ठीक है, एक बार ये उन्नीस सौ छियासठ से लेकर के 1977 तक रही, मैंने आपको बताया उन्नीस सौ छियासठ से सतहत्तर तक। बाद में फिर ये 1980 से लेकर के उन्नीस सौ चौरासी तक भारत की प्रधानमंत्री रही। राजीव गांधी उन्नीस सौ चौरासी से लेकर के उन्नीस सौ नवासी तक ये भारत के प्रधानमंत्री रहे थे। विश्वनाथ प्रताप सिंह उन्नीस सौ नवासी से लेकर के 1990 तक ये भारत के प्रधानमंत्री रहे थे। चंद्रशेखर 1990 से लेकर के उन्नीस सौ इक्यानवे तक ये भारत के प्रधानमंत्री रहे। आइए आगे बात करते हैं। P V Narasimha Rao, P V Narasimha Rao उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर के उन्नीस सौ छियानवे तक भारत के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त हुए थे। अटल बिहारी वाजपेयी, अटल बिहारी वाजपेयी जब पहली बार ये प्रधानमंत्री बने तो ये केवल तेरह दिनों के लिए प्रधानमंत्री बने थे। आपको याद रखना है, सबसे छोटा कार्यकाल अगर पूछा गया तो अटल बिहारी वाजपेयी जी का सबसे छोटा कार्य है ये सोलह पाँच उन्नीस सौ छियानवे। आपको रखना है सोलह पाँच यानी सोलह मई उन्नीस सौ छियानवे से, से लेकर के एक अगस्त सॉरी एक जून उन्नीस सौ छियानवे तक, यानी केवल ये तेरह दिन तक, याद रखना है केवल तेरह दिन तक ये सबसे छोटे काल में ये प्रधानमंत्री रहे थे। और ऐसा कब हुआ था? 1996 में हुआ था। आगे बात करते हैं एच डी देवगौड़ा की। उन्नीस सौ छियानवे से लेकर के उन्नीस सौ सत्तानवे तक एच डी देवगौड़ा भारत के ये प्रधानमंत्री रहे थे। आई के गुजराल उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर के उन्नीस सौ अट्ठानवे तक ये भारत के प्रधानमंत्री रहे। अटल बिहारी वाजपेयी, अब आइए आगे बात करते हैं इनके बारे में। एक बार हमने देखा कि ये केवल तेरह दिन तक यानी सबसे छोटा कार्यकाल इनका था। अब उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर के उन्नीस सौ निन्यानवे तक अटल बिहारी वाजपेयी ये प्रधानमंत्री रहे। फिर इनके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे के चुनाव में इन्होंने जीत जीत हासिल की और उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर के 2004 तक ये पूरे पाँच साल यानी अपने कार्यकाल तक ये भारत के प्रधानमंत्री रहे थे। आगे डॉक्टर मनमोहन सिंह, डॉक्टर मनमोहन सिंह 2004 से लेकर के 2014 तक लगातार दो बार ये भारत के प्रधानमंत्री रहे। फिर नरेंद्र मोदी, वर्तमान में भी हम हमें पता है 2014 से लेकर के 2019 तक और 2019 से लेकर के वर्तमान तक अभी तक श्री नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री हैं। आइए अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में बात करते हैं। सबसे बड़ा कार्यकाल यानी प्रधानमंत्री के रूप में सबसे बड़ा कार्यकाल पंडित जवाहरलाल नेहरू का था, 16 साल 9 महीने और 12 दिन, इतना इनका कार्यकाल था। आपको याद रखना है 16 साल 9 महीने 12 दिन तक। भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल, ये भारत के उप प्रधानमंत्री थे। भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी, मैंने आपको बताया। और आगे है, कुछ ऐसे भारत में प्रधानमंत्री हुए जो अपनी पदावधि के दौरान उन्हें मृत्यु की प्राप्ति हुई, यानी पदावधि के दौरान मरने वाले तीन ऐसे प्रधानमंत्री हुए अभी तक। कौन कौन है वो? जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री और इंदिरा गांधी। लाल बहादुर शास्त्री, इनकी मृत्यु 11 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को भारत से बाहर ताशकंद में हुई थी। ताशकंद समझौता आपने सुना होगा। ताशकंद जो, जो ताशकंद समझौता भारत में हुआ था ये कजाकिस्तान में पड़ता है। कहाँ पे? ये कजाकिस्तान में पड़ता है। वहीं पर 11 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को लाल बहादुर शास्त्री की अकस्मात मृत्यु हो गई। मोरारजी देसाई ये प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री। कौन? मोरारजी देसाई ये प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री और ये प्रधानमंत्री पद से त्याग पत्र देने वाले पहले प्रधानमंत्री थे। इसके साथ ही सबसे अधिक उम्र के प्रधानमंत्री भी मोरारजी देसाई थे। अब सबसे अधिक की बात आई है तो सबसे कम की बात करते हैं। राजीव गांधी ये सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री थे। कौन? राजीव गांधी। चौधरी चरण सिंह ये एक ऐसे प्रधानमंत्री जो कभी लोकसभा में उपस्थित नहीं। मैंने आपको बताया चौधरी चरण सिंह पहले ऐसे भारत के प्रधानमंत्री थे जो कभी भी लोकसभा में उपस्थित नहीं हुए थे। विश्वनाथ प्रताप, विश्वनाथ प्रताप सिंह इन्होंने विश्वास मत अपना खो दिया था, यानी विश्वास मत प्राप्त करने में असफल होने वाले प्रथम प्रधानमंत्री थे विश्वनाथ प्रताप सिंह। दो बार चुने गए प्रधानमंत्री के बारे में बात करते हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू, इन्हें दो बार प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया था। इंदिरा गांधी ये भी दो बार चुनी गई थी। अटल बिहारी ये तीन बार चुने गए थे। मनमोहन सिंह ये दो बार चुने गए थे और नरेंद्र मोदी ये भी दो बार चुने जा चुके हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू ये भी तीन बार चुने जा चुके थे। आपको रखना है, तीन बार ये भी चुने जा चुके थे। इससे पहले मैंने आपको बताया और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बाद, फैक्ट के बारे में हम बात करते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया उप प्रधानमंत्री। क्या आपने आपके माइंड में कभी ऐसा आया कि वर्तमान में तो उप प्रधानमंत्री होते ही नहीं है, लेकिन इससे पहले मैंने आपसे बात किया उप प्रधानमंत्री के बारे में। उप प्रधानमंत्री में मैंने आपको बताया कि सबसे प्रथम यानी प्रथम भारत के उप प्रधानमंत्री थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। एक समय था, वो समय था मोरारजी देसाई का। मोरारजी देसाई के कार्यकाल के दौरान एक साथ दो उप प्रधानमंत्री नियुक्त हुए थे। आपको ये भी फैक्ट याद रखना है। कौन? मोरारजी देसाई के कार्यकाल के दौरान एक साथ दो उप प्रधानमंत्री नियुक्त हुए थे। दोस्तों अगर आपको हमारा सेशन पसंद, ये सेशन अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही हमारे चैनल AD Star Classes को सब्सक्राइब भी कीजिए और आपके पास जितने भी एजुकेशनल ग्रुप हैं आप उस ग्रुप में हमारे वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं, जिससे मैक्सिमम टू मैक्सिमम स्टूडेंट को हमारे वीडियो के माध्यम से फायदा मिल सके। मैं वीडियो लंबी नहीं बना रहा हूँ, आपको पता है अगर वीडियो लंबी होगी तो आप बोर हो जाओगे, इसीलिए वीडियो छोटे-छोटे 10 से लेकर के 15 मिनट के बीच में ही वीडियो बनती है, इसीलिए आप वीडियो को आसानी से देख भी सकते हैं। और अगर आपको हमारे इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए, अगर आप नोट्स नहीं बनाना चाहते हैं तो आप हमारे इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पर क्लिक करके हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से आपको सारे वीडियोज़ की पीडीएफ एक साथ एक ही प्लेटफॉर्म पर available मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद।